हलो दोस्तों मैं हूँ सुश्मा और आज हम बात करेंगे ओड्स यानि जैस से होने वाले फाइदों की बारे में ओड्स एक प्रकार का अनाज होता है जिसमें भरपूर मात्रा में फाइबर्स होते हैं इसमें कैल्शियम के साथ साथ पॉस्परस और पॉडशियम भी भरपूर मात्रा में मौज़ुद होते हैं इसके आटे से दलिया भी बनाया जाता है जो हमारे सहत के लिए बहुत फाइदे मत होता है ओड्स हमारे स्कीन, वेट लॉस और डाइबेटीस अधी में बहुत फाइदे मत होता है तो चलिए जाते हैं इसके कुछ और फाइदों के बारे में ओड्स से बने हुए दलिये में लो फैट और लो कैलोरीज होती है जिससे इसे पचने में आसानी होती है इसमें फाइबर, बिटैमि और प्रोटीन होने के कारण ये कोलिस्ट रॉल को कम करके इसे कंट्रोल में रखता है डाइबेटीस के पेशन के लिए ओड्स या फिर ओड्स से बना खाना-खाना बहुत ही फाइदे मत होता है इसलिए शुगर को कम करनी के लिए रोज ओट्स खाना चाहिए ओट्स आपके सेक्स लैप को भैतर बनाने में भी मदद करता है ये आपके शरीर में टेस्टोस्टेरोन हॉर्मोन के लेवल को बढ़ाता है जिससे आपका सेक्स स्टैमिना बढ़ता है और आप सेक्स का पूरा आनत ले पाते हैं ओर्स में L-ार्जिनिन नामक अमीनो आइसिड होता है जो पुर्शों में नपुन सकता को भी दूर करता है आम तोर पर बुढ़ापा आने पर यार्दाश कमजोर होने लगती है जिसकी कारण इनसान को कई तरह की मानसिक बिमारिया हो जाती है ऐसे में अगर आप रोजाना ओट्स का सेवन करते हैं तो बुढ़ापे में भी आपकी यार्दाश तेज बनी रहेगी ओट्स खाने से जमा हुआ पित खत्म हो जाता है साथ ही पेट को साफ करके कौंस्टिपेशन की समस्या को तूर कर देता है अगर आप जादा तेल और मसाली दार खाना खाते हैं तो आपके शरीर में फैट जमा होने लगता है जिसके वज़े से आप मन चाहे कपड़े भी नहीं पैच सकते ऐसे में अगर आप रोजाना ओट्स का सेवन करते हैं तो यह आपके पेट के आसपास की चर्बी को घटा कर आपको स्लीम बना देता है अगर आपके सीर में हमेशा खुझली रहती है या फिर आपका स्कैल्प बहुत ज़्यादा ड्राय है तो आप ओर्ट्स को पानी में मिला कर इसे अपने स्कैल्प पर लगाने से आपको खुझली और ड्रायनेस की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा एक रिसर्च में पदा चला है कि ओर्ट्स में फाइटो केमिकल्स होते हैं जिससे आप कैंसर जैसी बिमारी से बस सकते हैं अगर आप नियमी त्रूप से ओर्ट्स का सेवन करते हैं तो दिल की कई बिमारियों से बस सकते हैं Oats की मदद से आप चेहरे की पिंपल से छुटकारा पा सकते हैं पके हुए Oats को चेहरे पर लगाने से ये आपके चेहरे से बैक्टेरिया और ओल को खदम करके पिंपल से छुटकारा दिलाता है Oats में Fiber और Magnesium पाया जाता है जो आपके दिमाग में Serotonin की मात्रा को बढ़ाता है जिससे आपका दिमाग शान रहता है और इसकी वज़े से आपका मूड अच्छा रहता है और आपको अच्छी नीन आती है आप चाहे तो इसमें Blueberry भी मिला कर खा सकते हैं क्योंकि इसमें Vitamin C और Antioxidant भरबूर मात्रा में पाया जाता है इसी के साथ Oats के फाइदों पे बना हमारा ही Special Video यही पे समापत होता है इसी तरह के और देशिन उसके जानने के लिए हमारे चैनल इमामदस्ता को अभी सब्सक्राइट करें और हमारे इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंज के साथ शेयर करना ना भूले इमामदस्ता चैनल का मकसद है बड़ी से बड़ी बिमारी को दूर भगाना और चोटी से चोटी बिमारी को पास ना आने देना अगर आपको हाट की प्रॉब्लम है कोलेस्टरॉल बढ़ा हुआ है या फिर आपका वजन बढ़ते जा रहा है तो गबराये मत इन सबका इलाज अलसी के बीज में है जी हाओ दोस्तों अलसी के छोटे छोटे बीजों में स्वास्त के कई राज शुपे हुए हैं तो चलिए इन्हें विस्तार में जानते हैं